राजस्तान से हच पर जाने वालों के लिए आज से ओनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है कोटा में आज स्टेट हच कमीटी के चेर्मेन अमीन पठान और शहर काजी अनवार अहमद ने आवेदन प्रक्रिया को कम्प्यूटर का बटन दबा कर शुरू किया शहर काजी अन्वार अहमद और चेयर्मेन अमीन पठान ने इस मौके पर हच पर जाने वालों के आवेदन होने पर मुबारक बात दी अमीन पठान ने कहा कि देश भर के 21 जगों में से 12 जगों पर हच की फ्लाइट पर रोक लगा दी गई थी लेकिन देश भर में सिर्फ राजस्तान ही ऐसा प्रदेश है जहां से रोक हटा दी गई पठान ने यह भी कहा कि हच पर जाने के लिए ऑनलाइन ही फॉर्म परें ताकि फॉर्म भरने में कोई गलती ना हो क्योंकि उसमें गलतियों की बुंजारिश कम होती है तो इसलिए आप से गुजारिश है कि आप जो इस बार ओनलाइन फॉर्म भरने का आप लोग खैल रखें आपको पता होगा कि इस बार जो इमार्केशन पोइंट थे हिंदुस्तान में जो 21 है उन 21 पोइंटों में से कोशिश सी हमने बात की हमारे अकलियती मामलाद मिनिस्टर साथ से राजस्तान की यशुति मुख्यमंतरी जी से और मैंने अपने परसनल तालुक से भी उन से बात की और हमने कहा कि राजस्तान का जो एरिया है वो काफी लंबा है जेसल मेर बार मेर गंगानगर डूंगर और मैं आपको बता दो कि हिंदुस्तान में सिर्फ जेपूरी है कि मारकेशन पॉइंटे जिसको वापसी हुई है